नमस्कार दोस्तों, आज indian railways ज़्यादातर ट्रेन्स को टाइम पर चलाने की कोशिश कर रही है और रेलवे स्टेशंस की साफ सफाई पर ज़्यादा ध्यान दे रही है। passengers को भी अच्छी facilities देने की कोशिश की जा रही है। पहले की तुलना में भारतीय रेलवेज में काफ़ी सुधार आया है, मगर कुछ जगह पर अभी भी train passengers को pareshanio का सामना करना पड़ता है। अब इंडियन रेलवे ने ट्रेन मेडिकल सर्विस को बेहतर बनाने के लिए काम शुरू कर दिया है, जिससे कि ट्रेन में बेहतर चिकित्सा सेवाएं प्रदान की जा सके। Yaatriyon से मिली complain को ध्यान में रखते हुए उनके निराकरण के लिए indian railways कदम उठा रही है। ये complain ज्यादातर Pantry Car की services को लेकर होती है। अब जो भी Pantry Car का ठेकेदार रूल्स को फॉलो नहीं करेगा उस पर भारी जुर्माना लगाया जाएगा। अभी हाल ही में ट्रेन में ब्रेकफास्ट के बाद चाय नहीं देने पर लाखों रुपए का जुर्माना लगाया गया था। पैसेंजर सर्विस कमेटी टीम ने janshatabdi train में खुद यात्रा करके passengers को हो रही परेशानी का पता लगाया था कि ट्रेन में जो सर्विस मिल रही है वो कैसी मिल रही है। ये ट्रेन दिल्ली से अमृतसर के बीच में थी। पैसेंजर सर्विस कमेटी टीम ने janshatabdi train के यात्रियों से बात भी की और उनकी प्रॉब्लम सुनी। janshatabdi train में मील में ब्रेकफास्ट और चाय दी जाती है, जिसका चार्ज रिजर्वेशन टिकट के साथ ही जुड़ा होता है। हालांकि janshatabdi train में यात्रा करने वाली पैसेंजर सर्विस कमेटी टीम ने यात्रियों को दी जाने वाली सेवाओं और सुविधाओं पर नाराजगी व्यक्त की है। कमेटी टीम के मेंबर्स ने देखा कि passengers को ब्रेकफास्ट के बाद चाय नहीं दी गई थी। ट्रेन के कोचेज में भी गंदगी नजर आ रही थी। फिर क्या था, ट्रेन में जिस ठेकेदार को कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ था उस पर Indian railways catering and tourism corporation पर जिसने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया था भारी जुर्माना लगा दिया। नियम के मुताबिक ब्रेकफास्ट के बाद हर पैसेंजर को चाय सर्व करनी चाहिए, लेकिन इस ट्रेन में ब्रेकफास्ट के बाद चाय नहीं दे रहे थे। पैसेंजर सर्विस कमेटी टीम ने इसके बाद IRCTC पर रेलवे रूल्स तोड़ने के लिए 1 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया था। कमेटी टीम यही नहीं रुकी, ट्रेन के कोचेज में गंदगी पाए जाने पर भी 50,000 रुपए का फाइन लगा दिया। अमृतसर रेलवे स्टेशन पर पीने वाले पानी पर भी नाराजगी व्यक्त की। इस दौरान टंकियों से पानी के सैंपल लेकर लैब में चेक करने के लिए भेज दिए थे। अधिकारियों को एक सप्ताह के अंदर रिपोर्ट दाखिल करने का आदेश दे दिया गया है। पैसेंजर सर्विस कमेटी टीम ने कहा कि ठेके वाली कंपनी पर भी भारी जुर्माना लगाया जाएगा। उन्होंने साफ कर दिया कि उनका मकसद ट्रेन passengers को बेहतर सुविधा प्रदान करना है।